मैं हूँ रागीनी और आप सब का स्वागत है मेरी यूटूब चैनल द्रिशागर संसार में का इसमें आज आप लगों के साथ शेयर करने वाली है मुंबई और पूने की बहुत ही मशूर ब्लैक पाव भजी की रेस्पी इसे परना बहुत जादा हासान है बहुत ही इसी में खर पर इस रेस्पी को ट्रैस जरूर करें वीडियो पसंद आतो लाइक कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूले तो पाव भजी बनाने के लिए सबसे पर हमें कुछ सबजिया चाहिए जिसमें फ्रेश हरे मंटर के दाने गोवी आलू और गाजे लिया इसे मैं तीन मेरे पास में इसके साथ ही दगड़ फूल और रौट लॉंग भी है इन सारे मसाले जमें चाहिए साथ में सूखा नारिल का तुकड़ा है थोड़ा बड़ा और यहां पर मेरे पास यह कटी हुई प्यास बारी कटी हुई दो और एक टमाटर साथ में दो चमच अधरक लसन का पेस्ट सबसे पहले देखिए यहां पर सब्जिया हमें तीन से टी आने तक पका लिए हैं अच्छी तरह से पक्षू कि एक्ष्रा पानी इसका निकाल देते हैं यह सारी सब्जियों को हमें अच्छी से मैश कर लेना है अगर इसमें पानी रहेगा तो मैश करने में प्रॉब्लम होगी इसलिए पानी निकाल दे और इसके पास सारी सब्जियों को अच्छी तरह से मैश कर लिए अब जो हमें नेक्ष्ट प्रोसेस करना है वह हमें कड़ा तो अच्छा कलर और उतना अच्छा टेस्ट आपके आने वाला है तो कड़ाई गरम करने रख दिया साइड मैंने और उसके बाद में यहां पे सारी मसाले और जो यह सुखा नारियल है यह सारी हम मिक्सर की जार में डाल देंगी और इसके बाद इसको ग्राइंड कर लेंगी में और टेशाए लेंगी तो यहां पर देखिये हमारा मसाला रड़ी है इससे साइड बे रख देते और चलते ने रख चिन दर शट डाएंगी तो दूंडी बटर जो दालना चाहरा है बटर बटर प्याजिक थांशा की ब्टर सी पावबरी कर टेस्ट आता है साथ में एक करए तो नमक करदेंगे ताकि प्याज और टमाटर कर से ठाक्ट करके सब्सक्छार गया है को जब टमाटर सब्सक्रै इस केलें घब आधर्श में आ रहेंगे अगर आपके पर साबुत मसाला हो मिन्स साबुत धन्या पौडर हो तो आप मसाले में वह भी पीछ सकते हैं थोड़ा सा पाने डाल देंगे ताकि मसाला हमारा नीचे जले ना कड़ाई में मिन्स लगे ना तो यहां पर देखिए टमाटर और प्यास अपक शुका है जो मसाला का नीचे पाउडर उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और 2-3 में तक इसे भी भून लेंगे मसाले बूनने के बाद मैं डाल दे रही हूं जो वैजी टेवल समने मैश किये थे वह सारी इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है तो देखिए यहां पर ब्लैक पाब भाजी बनके रेड़ी है कितना अच्छा टेस्ट मतलब कलर आया है इसका टेस्ट अभी स्मेल से मुझे ही पता चल रहा है इसमें स्वादनुसा नमक डाल देते हैं नमक के बिना सारा खाना अधूर है तो टेस्ट के अच्छी तरह से मिक्स करने के आया पर ओडा यह जो अपको दिख上 यह जो जारा करें पादर बनाया था यह जार बनायाfeed है यह सारा उसका कमाल है जो एखा ड़ परिफ कर देंगे और पंच ने स्था हो स्मीन कर लेती हो यह जीतना यह जाने महग बहुत जादा प्यारी है तो यहां पर दिखे एक भर मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद यह सब्सक्राइब के रेड़ी है आप जटो फ्रेश हर देनी की पती डाल सकते है तो पाव जटो के बाद बाद भाजी रेड़ी है और अप जटो उपने के पाव बारी बाद आप इसे तरह से बना के एंजॉय करें आपको यह बहुत जादा पसंद आएगी अगर आपको यह रेस्पी वीडियो पसंद आए तो बोलना तो नहीं चाहिए पर बोल देती हो कमेंट ज़रू करिएगा और लाइक भी ज़रू करिएगा और इस रेसिपी को अपने करपे ट्राय भी ज़रू करिएगा चलिए अब मैं मिलूंगे आपसे अगली वीडियो में आप बाइक यो